नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिकू पाल और आज प्रदेश के जितने भी शिक्षक साथी हैं सभी के मेरा नमस्कार। एक चीज़ मैं बता दे रहा हूं कि मैं नए नियमावली को विरोध करता हूं, पर ये चीज़ मैं बता दूं कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके कारण खुल करके विरोध नहीं किया जा सकता है, क्योंकि हम लोग अपने भविष्य के लेकर के और भी चिंतन होकर के सोचना पड़ेगा। इसका कारण ये है कि अगर ये नियमावली वापस भी होगी तो क्या गारंटी है कि आपके कहे अनुसार वो नियमावली आएगी, क्योंकि ये हम लोगों की आपस की लड़ाई ही है कि इस प्रकार की नियमावली आई। स्टेट वाले को मेरिट चाहिए, नॉन मेरिट वाले को एकेडमिक पर चाहिए, किन्हीं को ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव चाहिए, किन्हीं की सिक्सटी फोर्टी चाहिए, तो हर किसी को खुश नहीं किया जा सकता है। आपस में लड़ करके सरकार के आप लोगों ने इतने नुमाइंदे और फायदे किए हैं कि सरकार को अंततः यह डिसीजन, अब इसमें कौन सा दोष और अभी तो चुनाव का समय है, लोकसभा का चुनाव चलेगा, सात आठ महीना समय है। अगर इस समय नियमावली का हम लोग विरोध कर दिया और नियमावली में छः महीना आठ महीना और लटका दिया गया और चुनाव का डेट की घोषणा आ गई, तो फिर नियमावली कब आएगी, आपकी बहाली कहाँ जाएगी, क्या हो पाएगी आपकी बहाली, इस बात को आप सोच रहे हैं। यानी सरकार अगर आपको दिग्भ्रमित कर रही है तो आप दिग्भ्रमित होने के लिए तैयार हैं। आप लड़िए ना कि एग्जाम लेना चाह रहे हैं, अब भी एग्जाम का डेट दीजिए। अरे सीटेट में इक्कीस नंबर एक सौ बीस नंबर ला सकते हो, इसमें नहीं आएगा। हम लोग अपने क्वालिटी के ऊपर शक करेंगे नहीं। बिहार राज्य को शिक्षकों के लिए राज्यकर्मियों के जो दर्जा देने की बात की गई है, अच्छी चीज़ है, कोई दिक्कत नहीं है। बस एक निश्चित समय सारणी में एग्जाम का भी डेट दे दे, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप इस नियमावली को विरोध कीजिएगा तो विरोध करने के बाद में भी जो नई नियमावली आएगी दूसरा, कोई गारंटी नहीं है कि आप उससे खुश हो पाइएगा, क्योंकि कोई ना कोई उसमें भी फॉल्ट होगी, बहुत सारी दिक्कतें के सामना करना पड़ेगा। अभी चुनाव को देखते हुए दिया गया है कि भर चुनाव हम लोगों से प्रचार करवाया जाएगा। और आप समझ लीजिए कि अगर इस नियमावली को वापस कर दिया जाता है और नियमावली दूसरी संशोधन के लिए जाती भी है तो कब आएगी, क्या आएगी, नहीं आएगी, कौन जानता है। और दो गुटों को आपस में लड़ने के कारण ये सब हुआ है, आप लोग समझ सकते हैं। इसीलिए बोला जाता है ना कि सोच समझ करके कोई डिसीजन करना चाहिए। कितने लोग सीटेट के परिणाम से संतुष्ट नहीं थे, बहुत सारे ऐसा खामियां है जिसको दूर नहीं चाह करके भी ये किया, किया जा सकता है। एग्जाम से नहीं, मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर सरकार को आ, सही काम तो एग्जाम का पैटर्न दे देती, एग्जाम का तारीख डेट कर देती, एग्जाम के सिलेबस दे देती उसके बाद। और जो ये तीन बार एग्जाम के लिए आप कुछ हमारे साथ ही फ़ोन करके परेशान हो रहे हैं कि तीन बार ही मौका, ये आपको नहीं बोला जा रहा है, जो पहले से शिक्षक हैं उनको राज्य कर्मियों को दर्जा लेने के लिए तीन बार का मौका दिया जाएगा। आप नहीं, आप तो डायरेक्ट जाइएगा तो राजकर्मी को दर्जा पाकर, क्योंकि आप तो एग्जाम दीजिएगा, अगर वैसा होगा तो, तो आपके लिए नहीं है ना, वो आपको सीट पर भी आएंगे। अगर अस्सी हज़ार फ्रेशर बहाली होगी तो भी उस पर कोई नहीं आएगा।
इसका कारण यह है कि अस्सी हज़ार फ्रेशर की बहाली होगी और वो जो मतलब कुछ साथी समझ रहे हैं कि पहले से जो जॉब कर रहे हैं, जो राज्यकर्मी के दर्जा लेना चाहेंगे वो भी आपको सीट पर आएंगे, बिल्कुल नहीं। वो पहले से ऑलरेडी शिक्षक हैं और उनको अगर एग्जाम होता है तो एग्जाम के बाद राजकर्मी को दर्जा दिया जाएगा। जो पास होंगे, जो नहीं होंगे उनके राजकर्मियों का दर्जा नहीं दी जाएगी। लेकिन आपकी सीट में उनकी सीट काउंट नहीं की जाएगी, आपकी सीट को उनको नहीं दी जाएगी, ये सौ परसेंट है। लेकिन यदि आप लोग खुल करके विरोध करना चाहते हैं इस नियमावली को, तो सभी लोग एक होकर के विरोध कीजिएगा। अब मैं ये जान रहा हूँ कि ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बहुत लोगों के लिए अच्छे हैं, बहुत लोगों के लिए बुरे हैं, लेकिन इसका परिणाम समझते हैं क्या होगा। और चार साल पीछे चले जाइए और एग्जाम के लिए अगर आप लड़ते हैं कि हाँ अभी लीजिए, हाल फिलहाल में डेट दीजिए, घोषणा कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें भी हम लोगों के लिए कतई हानि नहीं होगा। मेरिट बनाने की जो मतलब प्रक्रिया है उसी में ना चेंजिंग आई है कि परीक्षा होकर के गुजरना पड़ेगा। तो आपको जिनको क्वालिटी पर शक है वो सोचें, और नहीं सब कोई अगर एकजुट है तो मैं भी एकजुट होने के लिए तैयार हूँ। मुझे आ, कोई ज़्यादा इसे लोभ लालच और संतावना की आवश्यकता नहीं है। लेकिन एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा कि ये दूर गई तो कब आएगी कोई समय सीमा नहीं है, क्योंकि ये महागठबंधन सरकार है, किसी को सुनता नहीं। कितना लाठियाँ हमने खाए हैं, कितने बार जेल गए हमें याद है। तो आप इस बात को खुद से तुलना करिए कि जो लोग आज बोल रहे हैं, क्या आपके आंदोलन में घर से निकलते थे? जो आज कह रहे हैं कि ये अच्छा नहीं है, उस समय तो मेरिट लेकर के घर पर बैठे हुए थे कि मेरा इतना मेरिट है और ये सिक्सटी फोर्टी चाहिए, सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव चाहिए। अब क्यों, क्या दिक्कत है? इसीलिए बोला जाता है कि अपने आप को कभी ज़्यादा मत आंको। ये अभ्यर्थियों का नाकामी के कारण है कि महागठबंधन सरकार द्वारा इस प्रकार का नियमावली आया। हर किसी को खुश किया जा सकता है क्या? अपने ही हाथ के पांच अंगुलियां बराबर है क्या? और ये अगर गई तो कब आएगी कोई ठीक नहीं है। फिर मैं अभी भी बोल रहा हूँ कि राजनीति कर रहे हैं बहुत सारे लोग इसमें। राजनीति छोड़ करके, निजी स्वार्थ छोड़ करके कुछ अगर देखा जाए तो ही बेटर है, अन्यथा ये सड़क पर उतरने के लिए मैं भी तैयार हूँ और एक आवाम में आवाम मिला करके नियमावली को विरोध किया जाए। लेकिन एक बार जरूर इस पर भी सोच लीजिएगा कि जो नई नियमावली आएगी वो सभी के मुताबिक नहीं आएगी। सभी के मुताबिक कोई भी कार्य को किया ही नहीं जा सकता है। बेहतर दो है, एक होकर के लड़े, बेहतर से बेहतर का यही तरीका है। और दूसरा ऑप्शन ये है कि एग्जाम का डेट के भी आप मांग कर सकते हैं कि अभी ही एग्जाम का डेट दीजिए, फॉर्म भरवाइए, पैटर्न दीजिए, सिलेबस जारी कीजिए और जितना जल्द 2023 से पहले सारी अड़चनों को, सारी बाधाओं को दूर कीजिए।
ये होना चाहिए। तो सरकार तो चाह रहा है कि आप नियमावली को लेकर के विरोध कीजिए, दो महीना तीन महीना आंदोलन कीजिए, फिर विरोध में नियमावली अपने पास रख लेगा। रखने के बाद में वो दूसरा नियमावली पर बोलेगा कि हम लोग कार्य करें, तब तक में लोकसभा का चुनाव आ जाएगा। लोकसभा के चुनाव के समय बोलेगा कि लोबड़ प्रतिलोबड़ का हम किसी प्रकार का कोई कार्य नहीं करेंगे, अब चुनाव बाद करेंगे। फिर क्या घंटा हमारे हाथ में बचेगा? इस बात को समझिए। मैं बहुत दुखित मन से बोल रहा हूँ कि आप लोग ज़्यादा कुछ ना सोचें, लेकिन हाँ सोच समझ करके जरूर डिसीजन लीजिए। चलिए मिलेंगे फिर किसी अन्य वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।